हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study material में। फ्रेंड्स, हम यहाँ डेली टेस्ट सीरीज लेकर आते हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड। इसमें दो टेस्ट हम पहले ही कर चुके हैं, आज हम तीसरा टेस्ट लेकर आए हैं। थर्टी क्वेश्चन हम यहाँ लेकर आते हैं और जो भी क्वेश्चन हमने यहाँ लिए हैं वो पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आप इन्हें ध्यान से पढ़े क्वेश्चन को और इन्हें अपने काउंट करते रहे कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम आज के टेस्ट को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की अपनी कक्षा में समूह क्रियाकलाप का निर्माण करते हुए आप निम्नलिखित विचारों में से किन का ध्यान रखेंगे? इसके लिए ऑप्शन दिए हैं, बच्चों की रुचियों का ध्यान हो, लड़के और लड़कियों को समान रूप से रुचि कर लगे, इसमें मूल्यवान सामग्री लगी हो, सभी धार्मिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों को रुचिकर लगे। तो इनमें से हम किस किस का ध्यान रखेंगे? इसके लिए सही जो होंगे वो होंगे, देखिए कि बच्चों की रुचियों का ध्यान इसमें रखना चाहिए, लड़के और लड़कियों दोनों को समान रूप से रुचिकर लगनी चाहिए, ये मूल्यवान सामग्री लगी हो इसमें ये नहीं होना चाहिए, सभी धार्मिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चों को रुचिकर लगना चाहिए। तो इसके लिए सही ऑप्शन इनमें से कौन-कौन से हैं? सही ऑप्शन है ऑप्शन सेकंड ए, बी और डी। सी ऑप्शन इसमें यहाँ सही नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सभी कथन पर्यावरण अध्ययन में सामूहिक रूप से क्रियाकलापों में संलग्न शिक्षकों और विद्यार्थियों के पक्ष में तर्क प्रस्तुत करते हैं, केवल एक कथन को छोड़कर। वो कथन कौन सा है वो हमें यहाँ देखना है। ऑप्शन दिए हैं, बच्चे परस्पर सामंजस्य और सहयोग करना सीखते हैं, बच्चे दूसरे बच्चों से बात और बहस करने से अधिक सीखते हैं, समूह क्रियाकलापों की वजह से बच्चे अंक उपलब्धि में अच्छा सुधार प्रदर्शित करते हैं, और लास्ट है, प्रौढ़ों के समर्थन से बच्चों को अपनी क्षमता से अधिक ज्ञान के निर्माण में सहायता मिल सकती है। <clears throat> तो यहाँ सही आंसर होगा ऑप्शन फोर, प्रौढ़ों के समर्थन से बच्चों को क्षमता से अधिक ज्ञान के निर्माण में सहायता मिल सकती है। तो इसे छोड़कर बाकी सभी जो हैं पर्यावरण अध्ययन में सामूहिक रूप से जो क्रियाकलाप किए जाते हैं उनके पक्ष में है। देखिए ये क्यों नहीं है, बच्चे प्रौढ़ों के समर्थन से सीखते हैं लेकिन वो जो होगा वो विद्यालय पर्यावरण का भाग नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समूह कार्य से पर्यावरण अध्ययन कर रहे बच्चों की सामाजिक व्यक्तिगत विशेषताओं के आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सर्वाधिक उपयुक्त है? ऑप्शन दिए हैं दत्तकार्य, कागज पेंसिल परीक्षण, मौखिक प्रश्न, निर्धारण मापनिया। इसके लिए सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, मौखिक प्रश्न। देखिए जो मौखिक प्रश्न है इनके द्वारा बच्चों की जो सामाजिक व्यक्तिगत विशेषता है उसका आकलन किया जाता है, जबकि दत्त कार्य, कागज पेंसिल परीक्षण और निर्धारण मापनिया इनके द्वारा बच्चों की लिखने की क्षमता का आकलन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे पौधों के बारे में बच्चों के कुछ सहजानुभूत विचार दिए गए हैं, इनमें से कौन सा विचार वैज्ञानिक दृष्टि से ठीक है? ऑप्शन दिए हैं, कुछ बच्चे सॉरी कुछ सब्जियाँ फल होती हैं, बीज किसी पौधे का हिस्सा नहीं होते, गाजर और बंद गोभी पौधे नहीं हैं, घास पौधा नहीं है। तो इनमें से कौन सा विचार वैज्ञानिक दृष्टि से ठीक है? वो है ऑप्शन वन, कुछ सब्जियाँ फल होती हैं। देखिए कुछ सब्जियाँ फल होती हैं और कुछ सब्जियाँ ऐसी भी हैं जो फूल होती है, तो कुछ फूल हो, होते हैं जो वो सब्जियाँ होती है और कुछ फल भी सब्जी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा चार की एक शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों से कहा, कुछ वयोवृद्ध लोगों से यह पूछिए कि जब वे जवान थे तो क्या उन्होंने कुछ ऐसे पौधे देखे थे जो आजकल दिखाई नहीं पड़ते। उपरोक्त प्रश्न के पूछे जाने पर निम्नलिखित में से किस कौशल के आकलन की संभावना नहीं है? ऑप्शन दिए हैं चर्चा, प्रश्न पूछना, अभिव्यक्ति, प्रयोग। तो यहाँ सही आंसर है प्रयोग। इससे देखिए प्रयोग की संभावना नहीं होगी, प्रयोग कौशल के आकलन की संभावना यहाँ पर नहीं है, क्योंकि बच्चे प्रयोग करके नहीं सीख रहे बल्कि वे चर्चा करके, प्रश्न पूछ के और अभिव्यक्ति के माध्यम से वहाँ पर पूछ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षिका, एक शिक्षक प्रत्येक बच्चे को अपने घरों की रद्दी सामग्री से कुछ उपयोगी वस्तु बनाने को कहता है। शिक्षक का शैक्षिक अभिप्राय क्या नहीं है? इनमें से ऑप्शन दिए हैं, कूड़े से बनी श्रेष्ठ वस्तुओं की प्रदर्शनी आयोजित करना, कक्षा के श्रेष्ठ विद्यार्थी के बारे में निर्णय करना, बच्चों में सृजनशीलता का विकास करना, बच्चों को पुनश्चक्रण, पुनः प्रयोग, रूपांतरण को समझने में समझने देना। तो इसके लिए सही आंसर क्या है? देखिए जो कूड़े से श्रेष्ठ वस्तुएं बन सकती हैं कि प्रदर्शनी लगाना, ये तो उनका अभिप्राय है। कक्षा के श्रेष्ठ विद्यार्थियों के बारे में निर्णय लेना ये नहीं है। बच्चों में इससे सृजनशीलता विकसित होती है और बच्चे चीज़ों को रीयूज भी करना सीखते हैं। तो इसके लिए सही आंसर क्या बनेगा? देखिए इन्होंने वो क्वेश्चन, वो आंसर पूछा है जिससे उनका अभिप्राय शिक्षक का नहीं है, तो ऑप्शन सही हो जाता है सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों को पढ़िए। मैंने एक, मैंने क्रियाकलाप की योजना कितनी अच्छी बनाई, मैंने योजना का अनुसरण कितना अच्छा किया, मेरी शक्तियाँ क्या थी, मुझे सचमुच कठिन क्या लगा। ये दिए गए चार प्रकार के प्रश्नों के उत्तरों से होगा। ऊपर दिए गए जो चार प्रकार के प्रश्न हैं के उत्तरों से होगा। किसके ऑप्शन है? बच्चों और शिक्षकों दोनों का स्वयं आकलन, शिक्षक द्वारा समग्र आकलन, बच्चों का स्वयं आकलन, शिक्षकों का स्वयं आकलन। तो यहाँ पर जो आकलन किया जा रहा है वो दोनों का है, बच्चे और शिक्षक दोनों का ही आकलन किया जा रहा है।
देखिए, छात्रों से प्रश्न क्यों पूछे जाते हैं, एक अध्यापक प्रश्न क्यों पूछता है? ताकि अध्यापक को यह मालूम हो सके कि उन्होंने जो बच्चों को पढ़ाया है, बच्चे उसे कितना सीख पाए हैं, ताकि उन्हें जो उनके कमज़ोर पॉइंट रह गए हैं, टीचर उनमें सुधार कर सके और बच्चों भी अच्छे से सीख पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा कैसी होनी चाहिए? इसके लिए ऑप्शन है, परिभाषाओं पर बल देते हुए औपचारिक बनाई जानी चाहिए, तकनीकी और औपचारिक होनी चाहिए, बच्चे की दिन प्रतिदिन की भाषा से संबंधित होनी चाहिए, रूखी और बच्चों के द्वारा समझने में कठिन होनी चाहिए। तो जो बच्चे पाठ्य पुस्तक पढ़ते हैं, उन पाठ्य पुस्तकों की भाषा कैसी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए बच्चे की दिन प्रतिदिन की भाषा से संबंध, ताकि बच्चे उसे अच्छे से सीख पाए और वो उन्हें समझने में कठिन न लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों को विभिन्न पशुओं के चित्र देता है और उन पशुओं पर रंग भरने को कहता है जो हमारे घर में नहीं रहते। इस क्रियाकलाप का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन दिए हैं, सृजनात्मकता का विकास करना, अवलोकन का विकास करना, वर्गीकरण कौशल का विकास करना, डाटा संग्रह का विकास करना। तो यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, ए, बी और सी तीनों सही है, जबकि डाटा संग्रह का विकास करना ये सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम जिसे छह उप विषयों के चतुर्दिक निर्मित किया गया है में पौधे और पशु को जानबूझकर परिवार और मित्र उप विषय के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसके लिए निम्नलिखित में से एक कारण को छोड़कर से सभी कारण हो सकते हैं। वो कारण कौन सा है जिसके जो यहाँ पर सही नहीं है? ऑप्शन है, विद्यार्थियों को विज्ञान के दृष्टिकोण से पौधे और पशुओं को समझने में सक्षम बनाना, सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में पौधे और पशुओं के स्थान निर्धारित करने में विद्यार्थियों को सहायता करना, इस बात को उभारना कि किस प्रकार मनुष्य एक दूसरे से घनिष्ठ संबंधों को साझा करते हैं, इस बात को उभारना कि किस प्रकार कुछ समुदायों के जीवन और आजीविकाएँ विशेष पशुओं या पौधों से घनिष्ठ रूप से जुड़े हैं। तो यहाँ सही आंसर है इसका ऑप्शन वन, विद्यार्थियों को विज्ञान के दृष्टिकोण से पौधे और पशुओं को समझने में सक्षम बनाना। ये यहाँ सही नहीं है पौधे और पशु को परिवार और मित्र विषय के अंतर्गत रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में सर्वेक्षण का उद्देश्य क्या है? इसके लिए ऑप्शन दिए हैं, समुदाय के साथ अन्योन्य क्रिया का अवसर प्रदान करना, बच्चों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, सूचना को प्रत्यक्ष प्राप्त करने का अवसर प्रदान करना, आकलन के एक अवसर के रूप में इनका उपयोग करना। तो यहाँ से क्या क्या सही है इसके लिए ऑप्शन यहाँ पर सही है सेकंड, ये जितने भी ऑप्शन दिए हैं वो सभी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, ये यहाँ पर एक कथन दिया है कि शिक्षक द्वारा प्रदर्शित एक कटोरे में पानी उबालने और उसका वाष्पीकरण हो जाने के प्रयोग को देखने के बाद सात आठ वर्ष के बच्चों के द्वारा कुछ उत्तर इस प्रकार दिए गए। उन्होंने उत्तर दिए कि पानी गुम हो गया, कटोरे ने पानी सोख लिया, आग ने पानी पी लिया, भगवान ने पानी पी लिया। तो इन जो बच्चों ने ये उत्तर दिए हैं, उनके आधार पर ये क्वेश्चन है कि ये उत्तर बच्चों और उनके परिवारों के बारे में क्या बताते हैं। सॉरी, ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में क्या बताते हैं। ऑप्शन है, वाष्पीकरण के बारे में बच्चों के विकल्पी विचार है, बच्चों के उत्तर तर्कसंगत नहीं है, बच्चों की सोच गलत है, बच्चे अच्छा अवलोकन नहीं कर पाते। तो यहाँ सही आंसर है ऑप्शन वन, वाष्पीकरण के बारे में बच्चों के विकल्पी विचार है, क्योंकि यहाँ बच्चे इन चीज़ों को अच्छे से इस एज में नहीं समझ पाते, इसलिए वे कल्पनाएँ कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक को इन उत्तरों का सामना किस प्रकार करना चाहिए? बच्चों ने जो आंसर अभी दिए, इन उत्तरों का सामना किस प्रकार करना चाहिए, इसके लिए ऑप्शन है, बच्चों को बता दें कि वे गलत हैं, जल चक्र का एक मानक चार्ट प्रदर्शित करें, वाष्पीकरण की परिभाषा दें और बच्चों को उसे याद रखने के लिए कहें, उनके विचारों तक पुनः पहुँचने के लिए एक चर्चा प्रारंभ करें। तो यहाँ सही आंसर है ऑप्शन फोर, उनके विचारों तक पुनः पहुँचने के लिए एक चर्चा प्रारंभ करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्पीकरण विषय पर बच्चों की विविध सोच का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रश्न, कौन सा प्रश्न एक नमूना हो सकता है? ऑप्शन दिए हैं, जल चक्र के पाँच लाभ लिखिए, क्या होता यदि जल चक्र होता ही नहीं, जल चक्र के क्रम के सोपानों की सूची बनाइए, जल चक्र का आरेख बनाइए और उसे नामित कीजिए। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, क्या होता यदि जल चक्र होता ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य जम्मू और कश्मीर के पड़ोसी राज्य हैं? इसके लिए ऑप्शन दिए हैं हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश पंजाब, हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और राजस्थान। इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, जम्मू और कश्मीर के पड़ोसी राज्य हैं हिमाचल प्रदेश और पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक स्थान के नाम के साथ उस क्षेत्र में बनाए जाने वाले सामान्य घरों के सही विवरण का मिलान कीजिए। तो चलिए देखिए, यहाँ पर दिया है सबसे पहले मनाली में कैसे घर बनाए जाते हैं। मनाली में पत्थर या लकड़ी से बने ढालू छत वाले घर बनाए जाते हैं। तो यहाँ सेकंड इसका सही है। नेक्स्ट है, राजस्थान में कैसे घर बने बनते हैं। राजस्थान में मिट्टी के घर बने होते हैं और उनकी छतें जो है कटीली झाड़ियों से छाई होती है। नेक्स्ट है असम। असम में कहाँ कैसे घर होते हैं, वो बने होते हैं बांस के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए घर, क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए वे बांस के खंभों पर अपने घर बनाते हैं। और लद्दाख में बने होते हैं सॉरी, ये आगे है, यहाँ पर दिया है लद्दाख में पत्थर के बने घर जिनके फर्श और छतें लकड़ी की बनी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, इसमें सही ऑप्शन क्या होगा, ये सही हो जाएगा option third, second, four, one और फाइव इसके सही है, जो मैच हमने अभी कर भी लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं की त्वचा पर विविध पैटर्न या डिजाइन क्यों होते हैं? इसके लिए दिए हैं ऑप्शन एक, उस जलवायु के कारण होते हैं जिसमें वे रहते हैं, उनकी शारीरिक शक्ति को इंगित करते हैं, परावर्तित प्रकाश के कारण होते हैं, उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। तो ये सही है ऑप्शन वन, ये उस त्वचा के कारण होते हैं, उस जलवायु के कारण होते हैं जिसमें वे रहते हैं। जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं उनका उस जंगल भूमि पर और उसमें पैदा होने वाली वस्तुओं पर अधिकार है। यह जनादेश किसके द्वारा दिया गया, ये किस अधिनियम के अंतर्गत दिया गया है? ऑप्शन दिए हैं संविधान, अनुसूचित जाति आदेश संशोधन विधेयक 2012, भारतीय जंगल अधिनियम 1927, जंगल अधिकार अधिनियम 2007 और भूमि अधिग्रहण अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे। सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, जंगल अधिकार अधिनियम 2007। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले रोगों का समुदाय कौन सा है? कौन कौन से रोग है जो मच्छरों से फैलते हैं? ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं मियादी बुखार, हैजा, chikungunya, malaria, H I V AIDS, dengue, H I V AIDS, हैजा, डेंगू, डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया। सही आंसर है ऑप्शन फोर, डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घटपर्णी पौधा है। देखिए आज ही हमने इसके बारे में पढ़ा भी था कि घटपर्णी पौधा कैसा होता है। इसके लिए ऑप्शन है, घटपर्णी पौधे का मुंह छोटी छोटी कांटियों कंटियों से ढका होता है, भारत में नहीं पाया जाता, पाया जाता है मेघालय में पाया जाता है। मेंढक कीड़े मकोड़े और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है। कीड़े मकोड़ों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की ध्वनि निकालता है। ये ध्वनि नहीं निकालता बल्कि इसमें से एक प्रकार की सुगंध आती है जिसके कारण कीट इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, ये मेंढक कीड़े मकोड़े और चूहों को चालाकी से फंसाकर खा जाता है। इसमें से जो महक आती है, कीड़े उस महक से इनकी ओर आकर्षित होते हैं और जैसे ही वो उसके नज़दीक पहुंचते हैं, इनकी पत्तियों में जो ढक्कन बना होता है, देखिए इस प्रकार से होता है ये, और यहाँ पर ढक्कन बना होता है और जैसे ही यहाँ पर कीट आता है वो ढक्कन बंद हो जाता है और ये पौधे उसे खा जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लोहे तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं? ऑप्शन है आंवला पालक गुड़, आंवला पालक आलू, आंवला आलू टमाटर, बंद गोभी भिंडी गुड़। इसके लिए सही आंसर है ऑप्शन वन, आंवला पालक और गुड़। इनमें जो आयरन है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश के लगभग सभी भागों में मिर्च का उपयोग भोजन पकाने में किया जाता है। हमारे देश में मिर्च को लाने वाले व्यवसायी आए थे। आज ही इस क्वेश्चन को भी हमने पढ़ा है। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं उज्बेकिस्तान से, दक्षिण अमेरिका से, अफगानिस्तान से और ऑस्ट्रेलिया से। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, वे आए थे दक्षिण अमेरिका से। देखिए, मिर्च जो है वो सबसे पहले कहाँ उगाया जाता था? वो उगाया जाता था मैक्सिको में, जो दक्षिण भारत अमेरिका में स्थित है। और बहुत सारे जो मिर्च उत्पादक कृषक है, किसान हैं, वे विश्व के अन्य भागों में यहाँ से फैले और इसी प्रकार सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगाली भारत में मिर्च को लेकर आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है? ऑप्शन दिए हैं शक्करखोरा, बया, कलचिड़ी, फाख्ता। इसके लिए सही आंसर है फाख्ता। जो फाख्ता पक्षी होता है वो अपना घोंसला कैक्टस पौधे के कांटों के बीच बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और उस पशु को पहचानिए। ऑप्शन देखिए दिया है कि यह भालू जैसा दिखता है लेकिन भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टे लटक कर सोता है। यह जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है। यह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है। तो ये कौन सा पशु है? ये है स्लोथ। और कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है दक्षिण अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वे मनुष्य की तुलना में चार गुनी अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं? ऑप्शन दिए हैं बाघ, तेंदुआ, सांड, सांप, रेशम कीट, छिपकली, चील, क्रूर गिद्ध, मधुमक्खी, मच्छर और तितली। इसके लिए सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, चील, क्रूर और गिद्ध। इनकी जो देखने की क्षमता होती है वो मनुष्य से चार गुना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेती करने, नीचे दिए गए खेती करने के विवरण को पढ़िए और इस ढंग की पहचान कीजिए। एक फसल को काटने के पश्चात खेत को कुछ वर्षों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है, उसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता। इस भूमि में बांस या अन्य खरपतवार जो भी उगाता है उसे उखाड़ा नहीं जाता बल्कि काटकर जला दिया जाता है। यह राख भूमि को उर्वर बनाती है। जब यह भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तब उसे हल्का सा खोदा जाता है, भूमि को जोता नहीं जाता और उस पर बीज छिड़क दिए जाते हैं। तो ये किस प्रकार की खेती है? ये है ऑप्शन यहाँ सेकंड सही है, झूम खेती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इस प्रकार की खेती देखिए जो झूम खेती है वो कहाँ की जाती है? वो की जाती है पर्वतीय प्रदेशों में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। आपके विचार से सांप वाद्य यंत्र के प्रति अनुक्रिया कैसे कर रहा है? इसके लिए ऑप्शन है, उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके, उस वाद्य यंत्र को सुनकर, उस वाद्य यंत्र की ध्वनि को सुनकर, उस वाद्य यंत्र की गति को देखकर। तो यहाँ सही आंसर है ऑप्शन वन, उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परिवार परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ, पिता और उनके दो बच्चे होते हैं। क्या ये कथन कैसा है? इसके लिए ऑप्शन है सही नहीं है, क्योंकि इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक होते हैं। सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही वर्गी प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है सत्य है क्योंकि यह किसी आदर्श परिवार का आकार है। और लास्ट है सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। तो ये कथन जो है वो सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के पेट में अमाशय रस की प्रकृति कैसी होती है और वह भोजन के पाचन में सहायता करता है? तो इसके लिए ऑप्शन दिए हैं उभयधर्मी, उदासीन, अम्लीय, क्षारीय। तो सही आंसर है यहाँ ऑप्शन थर्ड, अम्लीय। जो पाचक रस अमाशय रस में की प्रकृति होती है अम्लीय और ये भोजन को पचाने में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा तीन के एक शिक्षक ने अपने बच्चों को निम्नलिखित पेड़ों और पौधों की पत्तियों पत्तियों को विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत करने के लिए कहा, जैसे कि नींबू नींबू, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केला आदि। कुछ विद्यार्थियों ने पत्तियों का वर्गीकरण इस प्रकार किया। दवाओं के गुणों वाली पत्ती और दवाओं के गुण से रहित पत्तियाँ, बड़ी पत्तियाँ और छोटी पत्तियाँ। शिक्षक ने समूह ए को सही माना और बी को गलत। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अधिकम प्रतिबिंबित करता है? इसके लिए ऑप्शन है, यह क्रियाकलाप पत्तियों से सूचना ग्रहण करने पर केंद्रित है, जिसका भिन्न अर्थ लगाया जा सकता है। बच्चे बहुत प्रकार के संदर्भों को कक्षा में ले आते हैं, जिनकी सराहना होनी चाहिए। अपने अनुभवों पर निर्भर करते हुए बच्चे वर्गीकरण के बहुत से तरीकों का उपयोग कर सकते हैं। और लास्ट ऑप्शन है, वर्गीकरण का कार्य बहुत ही विशिष्ट और स्तरीकृत है तथा इसका एक ही सही उत्तर होता है। तो यहाँ सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन फोर, वर्गीकरण का कार्य बहुत विशिष्ट और स्तरीकृत है तथा इसका एक ही सही उत्तर होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम यहाँ लेकर आए थे। आपको टेस्ट सीरीज अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं हम एक और टेस्ट में।